दोस्तों, जैसे ही आप neet का एग्जाम देते हो तो आप एडमिशन के लिए mbbs में गवर्नमेंट कॉलेजेस और प्राइवेट कॉलेजेस का नज़र आ जाता है, लेकिन सभी के गवर्नमेंट कॉलेजेस में एडमिशन नहीं होते हैं। अगर neet में आपके बहुत बढ़िया स्कोर है तो गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। अगर neet में 720 में बहुत अच्छा स्कोर नहीं बन पाया है आपको तो प्राइवेट में एडमिशन मिलेगा। तो यहीं पे प्राइवेट में जब बात आता है तो सबसे पहला ऑप्शन आदमी का आता है पैसा। कितना पैसा आपको लगेगा? तो पैसा भैया तो इंडिया में बहुत ज़्यादा लगता है, लेकिन आपके नज़र में एक और चीज़ आ जाता है कि क्या हम अब्रॉड से mbbs कर ले। तो हम इस वीडियो में देखेंगे कि इंडिया से ही mbbs करना क्यों चाहिए। जी सही सुन रहे हो, क्योंकि इंडिया का बहुत ज़्यादा डिमांड है mbbs में। 25 लाख कैंडिडेट एग्जाम दे रहे हैं और एडमिशन के लिए देखोगे गवर्नमेंट और प्राइवेट मिला के तो 1,10,000 लगभग सीट है। 55,000 इसको कह सकते हो आप प्राइवेट में और 55,000 गवर्नमेंट में। तो 25 लाख में मात्र 55,000 लोगों का ही प्राइवेट में एडमिशन हो पाता है। तो एक एक पॉइंट देख लेंगे ताकि आपको क्लियर हो सके कि इंडिया से ही mbbs क्यों करें। तो फर्स्ट पॉइंट है मेरे दोस्त लैंग्वेज, भाषा। क्योंकि mbbs एक डिग्री कुछ ऐसा चीज नहीं है, वो तो है, वो वैल्यू है डिग्री का, लेकिन ये चीज जो है वो प्रैक्टिस का है। आप पेशेंट के साथ, मरीज के साथ किस तरह से बात करते हैं, उनकी जो प्रॉब्लम है उन्हें कैसे सोल्यूशन देते हैं, ये कब पॉसिबल होगा? जब आप उनके भाषा में समझ पाएंगे उनकी प्रॉब्लम को। तो लैंग्वेज एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपको mbbs कोर्स को कंप्लीट करने में। तो सिर्फ डिग्री लेने ही लेना है, आपको ऐसा डॉक्टर बनना है कि सारे का इलाज हो सके। तो इसीलिए अगर आप इंडिया से mbbs करेंगे तो आपको अपना भाषा में, चाहे आप नॉर्थ के हो, हिंदी में बात करेंगे, भोजपुरी में बात करेंगे, जिसमें बात करना है बात करेंगे। अगर आप तमिल से है, तेलुगु, कोई भी भाषा हो, आप उसमें अपने मरीज से भाषा में बात करके उनके प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो आप देख रहे हो, फीलिंग आ रहा होगा कि लैंग्वेज कितना इंपॉर्टेंट चीज है मेरे दोस्त। नेक्स्ट पॉइंट है रिकॉग्नाइजेशन। जी जरूरी है, क्योंकि इंडिया के जो प्राइवेट कॉलेजेस हो, चलो गवर्नमेंट कॉलेज की मैं बात ही नहीं कर रहा, प्राइवेट कॉलेज की बात कर रहा हूं, तो एनएमसी से अप्रूव्ड कॉलेजेस होते हैं। इनका पूरा A to Z database India के जो एनएमसी, जो नेशनल मेडिकल कमेटी है, उसके पास होती है। अगर कुछ वो गलती करेगा तो उसे धर दबोचा जाएगा और उसका जो रिकॉग्नाइजेशन है कैंसिल कर दिया जाएगा। इसीलिए इंडिया में प्राइवेट में एडमिशन लेने पे आप सेफ है। अगर आप एक बार एडमिशन लेते हैं, साढ़े पाँच साल के लिए कुछ सोचना नहीं है।
अगर सोचना होगा, कोई प्रॉब्लम आएगा तो सरकार भी आगे आके आपके साथ खड़ा रहेगी। इसीलिए रिकॉग्नाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लस मेरे दोस्त, इंडिया का जो डिग्री होता है, जो एनएमसी का जो डिग्री मिलता है आपको mbbs करने पे, उसके बाद अगर आप एमडी एमएस करना चाहोगे Abroad में तो बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल होते हैं और बड़े-बड़े यूनिवर्सिटीज़ आपको वो अप्रूव करते हैं और आपको एडमिशन देते हैं। तो इसीलिए रिकॉग्नाइजेशन एक बहुत मैटर करता है, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इंडिया से mbbs करने में ये फायदा वाला चीज दिख रहा है। क्लिनिकल एक्सपोजर समझ रहे होंगे, अगर आप mbbs कर रहे हैं तो क्लिनिकल एक्सपीरियंस कितना जरूरी है, आप पेशेंट के साथ कितना इंटरेक्ट होके जो उनके प्रॉब्लम है उनको सॉल्व कर पा रहे हैं, उनके सॉल्यूशन निकाल पा रहे हैं, जो भी बातें आ रही है, तो आप एकदम स्किल जो नॉलेज है वो एट इंस्टेंट गेन करोगे, हॉस्पिटल में घूम घूम के गेन करोगे। तो क्लिनिकल एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा इंडिया में मिल जाता है प्राइवेट कॉलेजेस में। देखो कुछ प्राइवेट कॉलेजेस हो सकते हैं जहां प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन 95% जो प्राइवेट कॉलेज इंडिया के हैं वो बेटर पोजीशन में होल्ड करता है क्लिनिकल एक्सपीरियंस में। बातों को समझ रहे होंगे। नेक्स्ट पॉइंट है कल्चरल फैमिलियरिटी। आप अपने कल्चर से कितना एसोसिएटेड रह पाते हैं, क्योंकि mbbs एक दिन का नहीं है, साढ़े पाँच साल का समय लगता है। तो आपको खाने का, रहने का, कैसा कपड़ा पहनना है, क्या जो फेस्टिवल उसमें पार्टिसिपेट कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, ये सब भी मैटर करता है। तो अगर आप इंडिया से mbbs करोगे तो आप अपने जो भी इवेंट्स होंगे, जो भी आपके फेस्टिवल होंगे, उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और जो अगला पर्सन होगा, जो कॉलेज में दूसरे लोग होंगे, वो आपके ही जी, आपके ही कल्चर से बिलोंग करेंगे। तो ये बहुत मैटर करता है। ये सब माइंड प्रेशर और माइंड गेम है ये सब चीज़ें कि अगर आप अलग दुनिया में रहने लगोगे तो आपको फीलिंग भी अलग जैसा आएगा। इसीलिए थोड़ा आप कह सकते हो महंगा है जरूर, लेकिन इंडिया से mbbs करके लोग शांतिपूर्वक अपना कंप्लीट कर पाते हैं mbbs। नेक्स्ट पॉइंट है मेरे दोस्त, लाइसेंसिंग रिक्वायरमेंट। आप जानते हैं कि mbbs सिर्फ करके डिग्री मिलने से कुछ नहीं होगा, आपको प्रैक्टिस करने के लिए आपके पास एक मुहर लगा हुआ सरकार का होना चाहिए, तब जाके आप मरीज जो सामने पेशेंट है उसका आप इलाज कर सकते हो। तो अगर आप Abroad में स्टडी करते हो मेरे दोस्त, तो अभी तक जो है एफएमसीजी का एग्जाम आपको पास करके, आपको क्वालिफाई करके तब इंडिया में प्रैक्टिस कर सकते हो। प्रेजेंट सिनेरियो में इंडियन स्टूडेंट का ऐसा कोई सीन नहीं है जी। नेक्स्ट एग्जाम आने वाला है, अगर ऐसा कुछ बना तो उसका हम बाद में बात करेंगे। प्रेजेंट में ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। अगर एफएमसीजी का पासिंग परसेंटेज बात करें तो लगभग 25,000 स्टूडेंट ने एग्जाम को अपेयर किया था और लगभग 2400 स्टूडेंट, लगभग 10% मान के चल सकते हो कि स्टूडेंट ने पास किया। आप प्रॉब्लम को देख रहे हो 90% लोग पास ही नहीं कर पाते, तो क्या दवाई लिखोगे, कैसे इंडिया में प्रैक्टिस करोगे। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप इंडिया से mbbs करें, और अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप हमारे एक्सपर्ट के दिए नंबर पे जरूर बात करें, हम लोग पूरे हेल्प करेंगे, चाहे आपका neet में कम स्कोर है और कॉस्ट तो लगेगा ही, कॉस्टली तो इंडिया में है, लेकिन उसमें भी कैसे बचत होगा वो आप हमारे एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं। होप सब अच्छा लग रहा है, मिलता है अगले वीडियो में। Bye, take care, see you again.